सिद्धार शुकला और रश्मी देशाई बिग बॉस सीजन 13 के दो बहुत बड़े चहरे हैं उनकी फैन फॉल्विंग जबरदस्त है लेकिन बिग बॉस में फैन्स ने इनकी केमिस्ट्री कम नफरते जाद देखी है शो में दोनों के बीच काफी सारी हाई वोल्टेज ड्रामे भी हुए हैं लेकिन अब धीरे धीरे उनका रिष्टा सुधर रहा है वो आपस में अच्छे से बात करने लगे हैं दरसल सिदार्थ और रश्मी को फैन्स ने बीते एपिसोड में एक दूसरे से मज़ेदार बात चीत करते देखा प्रोमो वीडियो में दोनों गार्डन एरिया में अकेले भी बात कर रहे हैं रश्मी ने सिदार्थ से कहा कि वो उनके दिमाग में चल रहे हैं रश्मी की ये बात सुनकर सिदार्थ भी हरान हो जाते हैं वो रश्मी से पूछते हैं कि तुम्हें दिमाग में आखिर चल क्या रहा है रश्मी ने कहा कि तुम मेरे साथ अच्छे से रह रहे हो मेरा ध्यान रख रहे हो मुझे दस बार चीजों के लिए पूछते हो मेरे लिए ये थोड़ा अलग हो जाता है तु भूल तो नहीं किया कि मैं रश्मी दिसाई हूँ मेरे दिमाग में बहुत सारी चीज़े चलती है मैं तुझे दो तीन बाते बताना चाहती हूँ रश्मी ने ये भी काया कि मुझे चीजों से फर्क पड़ता है फिर सिदार्थ ने काया कि उन्हें भी फर्क पड़ता है लेकिन रश्मी ने इससे इंकार किया शो में रश्मी सिदार्थ की दोस्ती की शुरुआत फैमिली वीक के बाद से हुई है, तब रश्मी के भाई के बच्चे शो में आये थे, उन्होंने ही सिधारत और रश्मी की दोस्ती कराई थी, तब यसे रश्मी सिधारत अच्छे टर्म्स में है, जल्द बिग बॉस में फैमिली एपिसोड की शुरुआत होगी, जहां रश्म झाल